दोस्तो एक बार फिर से आप सिभी का स्वागता आपके पने यूट्यूब चैनल पर और दोस्तो आज के इस वीडियों हम आपके लिए लेकर आए हैं रास्तान के दुर्गों से समंदित बहुत ही महतपुन प्रस्णोत्री जो कि दोस्तो आपके प्रयोग साला साइक चैनल प्रस्णोत्री जो कि दोस्तो आपके दुर्गों से समंदित बनाएगे हैं ठीक दोस्तो तो आज का क्वेश्चिन देखते हैं पहला और दोस्तो चलिए देखते हैं तो पहला क्वेश्चिन दोस्तो आरा आपके सामने कि महरानगड जो कि जोधपुर में हैं के बारे में किसी ने कहा कि ये परियों और देवताओं द्वारा निर्मीत दुरुग है यान दोस्तो आपको ये स्टेटमेंट देखना है और आपको बताना है कि ये किस वेक्ती न देखीगा दूसरा क्वेश्चिन दोस्तो देखिए काफी महत्पुर्ण है कि रास्तान में किस जिले के पास जेविक उदान स्तीत है बहुत ही महत्पुर्ण है दोस्तो क्वेश्चिन कि रास्तान में किस जिले के पास जेविक उदान स्तीत है तो दोस्तो याद रखिएग और ये भी question काफी महत्पुन है कि वह किला जिसे नहीं तो अंग्रेज जीत सके और नहीं मुसलिम कौन सा है यह दोस्तो ऐसा किला है उसका नाम बताईएगा तो दोस्तो ऐसा किला है भरतपुर का लोहागड तो भरतपुर का किला यह हम कह सकते हैं या लोहागड भी कह सकते है ठीक दोस्तों तो यह नमर उप्शन इसका राइट हो जाएगा नेक्स क्वेशन देखीगा यह भी इपोटेंट क्वेशन है कि आडोती अंचल का भाय दुरुग जिसका नाम सेर सा सूरी के नाम पर शेर गड़ पड़ा दोस्तों आडोती अंचल का एसा दुरुग है जिसका नाम शेर सा सूरी जो कि एक साचकु है उनके नाम पर शेर गड़ पड़ा तो दोस्तों इसा कौन सा दुरुग है जो उस दुरुग का नाम है कोश वर्दन दुरुग ठीक दो और कोश वर्दन दुरुग का नाम है वो शेर सा सूरी के नाम पर क्या पड़ा था शेर गड़ है जिसका निर्माण 1733 में किया गया था तो दोस्तो जो भर्तपुर का लोगड किला है वो पारीक दुर्ग की सिरेनी में आता है क्योंकि इसके चारों और क्या खाई है तो इसका निये पारीक दुर्ग के अंदरगत आता है कौन सा किला भर्तपुर का लोगड किला नेक्स कु दोस्तों मेरा अनगर दुर है जोदपूर में और उसमें फत्य पॉल है उसका निरमाण किस राज साशक के द्वारा करवा किये जाने पर महराजा अजी छिंग द्वारा जोद्पूर पर मोगल अधिपित्ते अटाद दिये जानी के उपलक्ष में यहन दोस्तों क्वेंच्च कर दोब महाराजा अजीत संग्ग द्वारा जेपुर पर मुगल अधिपत्य अटाद दीक प्लक्ष में और किए जाने पर महाराजा मांड निन ऑन्सिंग द्वारा जोदपर का सासक बनाः जाने पर तो दो इसका राइट हो जाएगा, ठीक दोस्तों, एक्स क्वेशन देखीगा, ये भी क्वेश्चिन इपोर्टेंट है दोस्तों, कि जो लाल पत्रों से बना, चत्र भुजाकार, हिंदू वे मुस्लिम कला सेली के सुन्दर समन्वे वाला परशित दुर्ग है, ये दोस्तों आपको लाल पत्रों से निर्मित, और हिंदू और मुस्लिम सेली शे निर्मित एक दुर्ग का नाम है, जुनागर, जुनागर दूस्तों लाल पत्रों से बना है और ये चत्वर् भुजाकार रहे हैं, और ये दो अधूर मुसलिम सेली का सुंदर संवे परस्तूत करता है ठाया ठीक दोस्तो बीदिमर ओप्सण इसका राइट जागा जून अगंगर ठीक दोस्तो नेक्सक्वेशन देखी गा यह भी इप पॉटेंट है दोस्तो कि मालकोर्ट के ला कहां स्धीत है दोस्तो मालकोट मैं से मेर ता दोस्तो माल कोट मेरता सिटी नागोर में है टेक्ड़ो यह जो माल कोट किला है वो मेरता सिटी नागोर में पड़ता है एक mमर ऑप्षन इसका राइट हो जाएगा nextdamn क्युजिन आपक अलाउ दिन खिल जी ने किस दृग पर आक्मन नहीं किया यहां दोस्तों एक्जाम की दर्ष्टी से काफी महात पुढ़ हैं दोस्तों याद रखेगा अलावदिन खेल जी ने किस दुर्ग पर अक्रमन नहीं किया तो कुमलगड पे यह उप्सन दिये गए उनमें से चितोरगड पे किया था तरगड पे किया था जलोर पे किया था लेकिन देखेगा यह दोस्तों एक्जाम की दर्ष्टी से आ सकता है दोस्तों देखेगा सत्रू द्वारा किले की दिवार तक पहुंचने के रिए बनाया जाने वाला उन्चा भै डखा हुआ मारग विशेष क्या कहलाता है यह दोस्तों जब सत्रू द्वारा किले की दिवार तक एक उचा एक मारग बनाया जाता है ताकि वै किले की डिवार से उपर आकरमन कर सके, ठेके दोर्ग में तो दोंस्तो जो यह उपर उठा भाग उचा भाग बनाया जाता है उसको बोलते हैं साबात क्या बोलते हैं साबात याद रखेगा سीनमर आपसनीस का right answer हो जाएगा next question देखिएगा कि नीमन में से किस मुसलिम पीर की दरगा जालोर दरग में है या जालोर दरग में स्थित है तो दोस्तो याद रखिएगा जो जालोर दरग में मलिक सा पीर की क्या दरगा है और दोस्तो आप बताईएगा comment box में कि मिठे सा की दरगा किस दरग मे ठीक दोस्तो बी निमर उप्सन इसका राइट हो जाएगा नेक्स क्वेशन देखीगा कि बादशाय दुरुग कहां सतीत है दोस्तो बादशाय दुरुग दोस्तो ध्यान से रखे याद रखीगा जो बादशाय दुरुग है वो बियाना भरतपुर में है टिए बी निम्रो औप्शन इसका राइट हो जाएगा यह बात्चिय द्रुग है वह ब्याना भरतपूर में श्थीत है नेँसस्ट क्वेश्चन देखीगा काफी अच्छे लेवल के हैं टिए दोस्तों नेइस देखीगा यह क्वेश्चन दोस्तों मनफसंद क्वेश्चन है मेरा और काफी मयत्पून क्वेशिशन है कि हाती गुड़ा की नाल पर बना कौन सा दुरुग जिसे मारवाड की च्छाती पर उठी तलवार की संग्या परदान की गई है वह है यह यहां कौन सा दुरुग है जो मारवाड की सीमा पर है और दोस्तो एक एसे उन्ची फेतर पर यह हैज़कि मारवार की भात क्रें ए यहिनि दोस्तों शीमा बनाता है रासमंद तो मारवार की अगर बात करें तियर ऐके ऑफी निच्छा है रासमंद की तुनला में और जो कंहलगड़-दुरगव recruit पहरी फिर बनवा हो है तो इसा लग रहे है मारवाड की चाती पर जैसे थलवार उठा रखी है तो किसे किस दृघ को संग्य दी दोस्तों पढ़िएगा कि सिवदास ने किस दुरुख को लंका जितना दुरुगम मानते हुए लिखा कि विद उपाय करने पर भी किला सैज में अस्तगत होने वाला नहीं था। अब दोस्तो शिवदास आप कंफूज हो रहे हैं, दोस्तो शिवदास का पूरा नाम, यह शिवदास भई हैं, शिवदास गार्डन, और दोस्तो आपके समझ में आगे हो गया, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, शिवदास गार्डन, जिन्होंने अचल दासरी वचनिका लिखी, जो कागरोन के बहुती बड़े सुस्तों है, जाला वाड के, और दोस्तो होती याद रखेगेगा, तो शिवदास गार्डन ने यह बात किस दुर के बात के बारे में कहिय और to j heq? दोस्तो यह कागरोन दुर्ग के बारे में,ец दुस्तो शिवदास गार्डन दुर्ग के नाम था भर्तपूर का लवागड दुर्ग ठीक दस्तों तो एनिमर उप्सन राइट हो जाएगा यानि जो भर्तपूर का लवागड दुर्ग है उसको अंग्रेज सानापती लोड लेक ने अटार सो पांच में जीतने का यानि प्रयास किया था लेकिन वह ऐसा पल रहा ठीक दोस्तों एनिमर उप्सन इसका राइट हो जाएगा लवागड दुर्ग नेक्स्ट ग्वेश्चन देखिएगा कि परवन नदी है यान जो परवन नदी 12 में यान परवन नदी के किनारे पर कौन सा दुर्ग है यान दोस्तों तो याद रखिएगा बारा में नाम आता है सा बाबाद द्रुग नेक्स क्वेशन देखेगा कि किस द्रुग के अंदर अस्तलिकत गरंथ जिन बदर शूरी का दुरलब बंडार मिला है यह जिन बदर शूरी का दुरलब बंडार यह जो बोलते हैं मिला है यह यह जिन बदर शूरी का दुरलब बंडार तो दोस्तों याद दिन खिल जी नहीं किस लूख को जीट कर उसका नाम है खेरबाद रखा तो दोस्तों अलाudun ने स्वाना दुर्ग को जीत लूख कर उसका नाम कर केरा रखा था तो एंगे मुरपशन इसका राइट जाएगा next question देखेगा यह तो यह भी question इपटोटेंट है ऑटोटेंट क्षिन दोसो कि बाला किला स्थीत है याम इसका छल्ट ओजेगा नेउस्टि नेट्स रगल सब्सक्राइब कीश्टों काफी मेन पुरें कि प्तरों बैला कहे है जिसके निर्मान मंें कहीं भी चूने का परयोग नहीं किया गया है यहां दोस्तो पेले पत्रों से निर्मीत एक किला है दुरुग है उसका निर्मान है उसमें चूने पत्रों का परयोग बिल्कुल नहीं किया गया है ऐसा किला कौन सा है ऐसा दुरुग का किला है वो है सुनार किला सुनार किला यानि ज लेसल मेर की बात करें दोस्तोे गैर दाउब में राओ जैसल भाड़ी ने इसका निर्मान करवाए था ठिक एक और इसमें मेशल पत्र का प्रखे से दुरे नहीं किया गए था फार्वह पेले पत्रों दोस्तों जल्दी से यानि आप कमेंट में इंस्वर बताएंगे ठेक दोस्तों मैं आपको नहीं बताने वाला next question देखी है कि मैं इतना मजबूत वैस्वरक्षित किल्णा पूरे हिंदुस्तान में नहीं देखा यह कतन किसका है तो दोस्तों यह कतन है तेमूर का किसका है तेम बारे में तेमूर ने कहा था कि मैंने इतना मजबूत वैस्वरक्षित किल्णा पूरे हिंदुस्तान में नहीं देखा ठीक दोस्तों कफी महत्पून क्वेश्चन बनता है एक्जाम की द्रस्टिशें याद रखेगा यह बात किसी ने कहीं ती तो तेमूर ने और किस दुर जो हन्मानगड में पढ़ता है ठीक दो नेक्स् क्वेश्चिन देखेगा कि जालीराणि रा मालिया जाली रानी है इस का मालिया किस दुर्ग में इश्श्थी थे तो दोस्तों महिल मालिया मतल Iss तो यार्खेगा जो जाली रानी राम जो मारे यह है वो चितवडगर दुर्ग में है यह आंपने इसरा Оप्षन का जाएगा यह जली रानी का इस तित मेंसट है और आज का दोस्तो last and final question और काफी महत्पूर्ण question दोस्तो अगर मैं सोचूं ये एक्जाम में आ जाए तो दोस्तो मेरा जो ये वीडियो बनाने का उद्रश्ची है वो सफल हो जाए तो दोस्तो question देखेगा कि ग्वालियर दुर्ग की कुझी किस दुर्ग को का जाता है तो द मंड्राइल दुर्ग पर दुर्ग का जाता है को दोस्तो ये थे आज के हमारी महत्पूर्णーー परसननोतरी रास्तान के दुर्गों से समान दित दोस्तो आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बक्स में पताईए गा और दो मैंने अब स्क्वेस्यन पूछें उनका method साथियों के साथ शेयर कीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा धने बाद मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिंद जैवार्थ